नमस्कार दोस्ता मेरा नाव अभीशिक चेवान और एक बार फीर आपका स्वागत है केर फॉर लातन फिटनेस पे और जैसे के आपको पता है 16 अप्रेल को ALP लोको पाइलेट का साइको टेस्ट है महाँ पर आपको आखो का फिटनेस जो है वो सब्मिट करना है अगर आपको चश्मा लगा तो डेफिनिटल आपको होने वाला है नहीं कोकि उनकी एलेज़ेटी के एक्कॉडिंग नो ग्लासेस ही अवेलेबल है तो मतलब जो उसमें पास कर सकते हैं और मैंने कुछ दो तीन मंद पहले वीडियो बनाये थी कॉंट्यर आप विजन की कि गवर्मेंट ज जो कि डेली में है एल पी प्रसाथ है इंस्टिट्यूट है जो कि हैधराबाद में वा और एक शंकर नेतराल है जो की बड़ा इंस्टिट्यूट है ऑ चैनाई मेंं महा पर भी यह चारफरह की बड़़ए-बढ़ इंस्टिट ईजा हाय'll quality, हाई कोशूश सेफटी के साफ़ कोईटर विजन आता है तो जो test होती है LP जो लोको पालिट टेस्ट होती है उसका लब जो government जो test होती है मैंने इक standard निकला है medical standard A1 के according वाद टेस्ट होती है और किस तरह की test होती है वो सारी में detail आपको इस वीडियो में बताने वाला है विजन टेस्ट टेस्ट एक्टिशूं टेस्ट होता है निएर बीसेंट टेस्ट में अपने दूर का आपकी डिस्टंस चेक करतें जिसकें अभर कोई जो भी आप समझ सके वह आपको पढ़ना रहता है और जैसे कि आप इस क्रिंट पर देख रहे हैं यह इस तरह से लास्ट सेकेंड जो है TYHMIWA ये 6x6 विजन है और ALP लोको पाइलेट क्लियर करने के लिए 6x6 विजन तक आपको पढ़ना जरूर ही ये कैसे पढ़ना है ये दोनों आखों से भी पढ़ना है और उसके बाद सिंगल आख पर या तो हाथ रख देंगे वो Norm reboot आपको वा आख से पढ़ना है ये फिर उनका एक ब्लास होता है चस्मा ने रता है जिसमें वो एक blank काला लेंज डालते है जिससे एक अक्का नहीं दिखता है दोने की काम करते है वो रखने का एक आख से पढ़ने का बोलते है फिर उसके बाद दुसरे आख से पढ़ने का बोलता है आपको six by six vision तक आपको पढ़ना पढ़ता है यह होता है near vision test अगर आप एक clear करते है तो आप अगले test में जाते है जो की होता है color vision test यह color vision test भी बहुत ज़रूरी है सभी में और यह होता है इशारा test से इशारा test कैसा होता एक तरह की book होती वो खोल के आपको देखते देते उसके अंदर एक circle रहता है कोई figure रहता है उसके अंदर कुछ number रहता है लेटर होता है maximum circle में number ही रहता है और वो पढ़ने का कहते है अगर आप पढ़ सकते है जैसे कि 74, 26 या फिर 5 ये number अगर आप पढ़ दिये तो अगर आपका color vision ठीक है अगर आप ये नहीं पढ़ पाए मतलब आपको color blindness की problem miss match हो जाता है आपको green blue में फरक नहीं पढ़ता चलता तो ये color blindness की problem होती है तो आप ये पढ़ नहीं पाएंगे और अगर आपकी color blindness की problem नहीं है तो आप आसानी से ये test clear कर लेंगे ये भी दोनों आखों से होता है मैं बता रहो सारे test single आखों से भी होते है ये दूसरे आख से भी होते है फिर दोनों आखों से होते है जो की standard rule है अगले जो टेस्ट है वो भी बहुत important है वो है sleet lamp examination ये test बहुत important है और इस टेस्ट में आपकी आखों की जाच होती है करीब से जिससे पता चल जाता है अगर आखों में cut तो नहीं है निशान तो नहीं है खामिया तो नहीं है कुछ भी problem तो नहीं है ये कैसे होती है एक तरह की machine होती है आपको सामने बिठा देते आपका चीन वहाँ टिकाते जो एक्जामिन देते तो वो खुद देखता है पहली आख देखता है उसमें एक light डालता और देखता है और उसमें अगर problem नहीं होती है तो आपका sleet lamp examination clear हो जाता है और इसलिए मैं कहता हो कि government job के लिए contour vision perfect है तो कि लेसी को और इसमाइल sleet lamp test में पकड़ा जाता है और contour vision नहीं अगली जो test है वो है fundoscopy जिसको कहते है पर्दे की जाच जी हाँ पर्दे की जाच भी करते हैं वो लो कि पर्दे में कुछ problem तो नहीं है वो कैसे होती है आपके आकों में drop डाल करेंगे कुछ और उसका 20-30 मिट तक बंद करके विठा देंगे उसका जैसी आप खोलेंगे आपको बुलाएंगे और उनके पस एक lens होता है उस lens के through वो light से check करते है कि आपका पर्दा correct है या नहीं कुछ problem तरही है इस तरह का दिखता है screen पर अगर आपके पर्दे में कुछ problem होती है major problem होती है तो फिर वो आप fail हो जाते है और अगर आपके पर्दे में कुछ problem नहीं है तो आप pass हो जाते है तो यह चार तरह की test है जो कि बहुत important है और केवल ALP medical ALP जो local pilot है उसमें नहीं बाकि सभी में होती है इनमें तो होती है जो कि मैंने आपको RRB की sites and eligibility बनाई उसमें तो होती है इसका अब भी चार पास तरह की test होती है जैसे कि field of vision test होगे बाइनेकुलर test हो गई test हो गई या फिर night vision test हो गई यह चार पातरे की test होती है जो कि special condition में होती है अगर उनको लगता examiner को यह करना जरूरी है तो ही करते है क्योंकि इनके लिए बहुत ही high tech machine चाहिए और यह high tech machine नहीं हो government institute test center के पास नहीं होने के कारण वो फिर refer करते है candidate को कि आप वहाँ जाई और यह test कराई है बट field of vision test है दो तीन इसी test है वो लगता ही करने लाएक है तो वो खुद ही करते है इस candidate के लिए कैसे field of vision test कैसे करते है मुझे माले जी examiner मैं आपके आग field of vision test चेक करो मुझे लगा क नहीं इस इंसान के field of vision test करना भी जरूरी है मैं यहाँ बेटा हूँ आप मेरे सामने बेटे सेम हाइट पर सेम डिस्टेंस पर ठीक है आप यह बेटे पास में और मैं आपको बोलूँगा कि आपके right eye को close करें मैं भी अपनी right eye को close करूँगा ठीक है उसके बाद field of vision से हमको एक हाँ से कितना field हमारी vision कितनी दूरी तक देख सकती है कुछ object ले लेते like pain like जो मैं object बता रहूँ ठीक है दोनों हाथ रखेंगे और इधर सा pain आएगा ठीक है यह pain आया इस point में मुझे अब दिखने लगा है pain ठीक है अगर आपको इस point पे आपको क्यों pain दिख रहा है तो उस अगर point पे आपको दिख रहा है और उस point पे अगर मुझे भी दिख रहा है same point same time पे तो आपकी field of vision टेस्ट है सही है और जो night vision टेस्ट होता है उसमें क्या होता है उसमें आपको एक room में बिठा देते है और 20-30 minutes तक आपको बिठा देंगे पुरा अंधेरा रेगा और उसके करण जो आपकी आख है वो night mode में आजए क्योंकि भगवान नेचर ने हमारी आखे इसे बने ही night mode में आने के कारण दिखता था कुछ है नहीं बट कुछ भी हम identify कर सकते है तो उसके लिए क्या करते है 20-30 minutes बैठाने के बाद एक screen लगाते है एक screen आती ही उसके नदर कु होती ही वो हर जगे होती है उसके लावा जो 3-4 तरह की टेस्ट है ये भी होती है special condition में यही टेस्ट होती है और यह LP लोको पाइलेट के लिए बहुत जरूरी है इसके लावा दुसरी government job के लिए भी अगर आपका medical examination होता आखों का तो यह टेस्ट हो commonly सब जगे ही होती है तो मेरी आपसे request है कि आप please इस चीज़ को समझे गब मुझे काफी लोगों ने comment करा था नीचे की उनका test आने वाला है LP लोको पाइलेट का या फिर दूसरे government test में किस तरह की test government job के लिए जो आए के certificate पाना रहता है तो किस तरह से वो कर सकते क्या क्या test होती है तो वो सारी लेट में करता रहता हूं या फिर आप इंस्टा या मुझे नीचे इस वीडियो के comment भी कर सकते हैं इस वीडियो को जादा जादा शेयर करें लाइक करें नेक्स हैल्डी वीडियो में जल्दी मिलेंगे तब तक लिए बाय बाय थैंक यू बेरी मच